दोस्तों आज हम आपको इस video में बताने वाले हैं अजवाइन आपके बॉडी को किस तरीके से निरोग करता है। आमतौर पर अजवाइन का इस्तेमाल लगभग हर घरों में होता है। ये दोस्तों खाने में जितना स्वादिष्ट है उतना ही गुणकारी भी है। आज हम आपको इससे दोस्तों वो फैक्ट्स बताने वाले हैं जिसे आप सुन करके चौंक जाएंगे। आमतौर पे दोस्तों जो लोग अजवाइन का इस्तेमाल अपने खाने में या ऑयली चीज़ों में करते हैं, सबसे पहले हमने अपने नंबर पे रखा है Cholesterol को। Cholesterol लेवल उनका कम रहता है। अगर आप ऑयल का यूज़ कर भी रहे हैं तो Cholesterol लेवल कम रखने के लिए उसमें आप अजवाइन का इस्तेमाल ज़रूर करें। दूसरे नंबर पे हमने रखा है दोस्तों Heartbeat को। अगर आप अजवाइन का नियमित रूप से इस्तेमाल करते हैं तो आपका Heartbeat भी आपके कंट्रोल में रहता है और बहुत ही जल्दी आप किसी भी काम को करने में थकान नहीं महसूस करते हैं। उसके बाद दोस्तों हमने रखा है तीसरे नंबर पे Intestine को, यानी कि आपके पेट को, आंतों को। यहाँ पे दोस्तों सबसे इम्पॉर्टेंट ये होता है कि आप अपने पेट को साफ रखें। आपने एक कहावत तो ज़रूर सुनी होगी, पेट सफ़ा हर रोग दफ़ा। तो कुछ इसी तरीके का दोस्तों ये इसका काम होता है अजवाइन का। इसका भी काम यही है कि ये आपके पेट को बहुत ही अच्छी तरीके से साफ करता है। और दोस्तों आप जानते होंगे कि पेट में बहुत ही अलग-अलग तरीके की बीमारियां उत्पन्न होती हैं, जिससे दोस्तों हम हमेशा ग्रसित रहते हैं और चेहरे पे झुर्रियाँ नज़र आना बहुत ही जल्दी शुरू हो जाती हैं। आज हम आपको दोस्तों बताने वाले हैं Intestine को क्लीन करने के बहुत सारे तरीके हैं। अगर आप गर्म पानी में अजवाइन का इस्तेमाल करते हैं तो ये भी बहुत ही आसानी से आपके पेट को क्लीन करता है और आपको निरोग बनाता है। हमने दोस्तों चौथे नंबर पर रखा हुआ है LowBloodPressure को। अगर आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल से मौसम में भी डाउन रहता है तो आप अजवाइन का इस्तेमाल अपने खाने में ज़रूर करें। यह आपकी दोस्तों गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम को भी मिटाता है और आपके Heartbeat को भी तंदुरुस्त करता है। यहाँ पे दोस्तों आजकल के यंगस्टर फास्ट फूड खा खा करके अपने शरीर की हालत ख़राब कर देते हैं। उसी जगह पे अगर वो अजवाइन का यूज़ करते हैं तो उनका ब्लड फिल्टर होने के साथ साथ पेट भी बहुत अच्छे तरीके से साफ़ हो जाता है। तो दोस्तों आपके लिए अजवाइन उतना ही इम्पॉर्टेंट है जितना एक व्यक्ति के लिए खाना खाना। तो हमारे हिसाब से आप अजवाइन का इस्तेमाल आज से ही अपने खाने में नियंत्रण शुरू कर दें और इसे बहुत ज़्यादा या बहुत कम लिमिट में नहीं लेना है, एक नॉर्मल लिमिट में लेना है स्वादानुसार। और दोस्तों इसके गुण और भी बहुत तरीके के हैं, हम एक ही video में सारे गुण इससे इस्तेमाल नहीं कर सकते, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी और आपका वक्त ख़राब होगा। इसीलिए दोस्तों हमने आपको टोटल पाँच स्टेप्स बताए हैं जो कि इससे आपको बेनिफिट मिल सकता है। इन पांचों बीमारियों से दोस्तों आप बच सकते हैं अगर आप अजवाइन का इस्तेमाल करते हैं तो। वीडियो आपको कैसी लगी नीचे हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को आगे शेयर करें, हमारे मनोबल को बढ़ाएं। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।